आज की इस ताज़ा खबर को सुनने के बाद सारे शिक्षकों की परेशानियाँ कमने के बजाय बढ़ रही है। क्या है परेशानियाँ, किस प्रकार से परेशानियाँ सारे शिक्षकों की बढ़ रही हैं, आइए इसी विषय में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप सभी को वेलकम करते हैं। Welcome to our DIGITALCLASS. हमारे DIGITALCLASS में आप सभी का स्वागत है। यहाँ हम जो बात करने वाले हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, जिसको शॉर्ट में deled कहते हैं, उन सारे कैंडिडेटों के लिए जो NIOS से कर रहे हैं उनके लिए आज बहुत ही खास एंड ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन लाए हैं आप सभी के लिए। आज का इन्फॉर्मेशन NIOS से जो deled कर रहे हैं उन सारे शिक्षकों के लिए आज के जो ताज़ा खबर सुनने के बाद से बाद से शिक्षकों की परेशानियां जो है बढ़ी है। आइए किस प्रकार से परेशानियां बढ़ी है इसी के विषय में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अंतिम तक जरूर से जरूर देखें। चैनल पर नहीं है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके रख ले ताकि आने वाला हर वीडियो आप देख पाए। इसके साथ साथ बेल का भी आइकन को जरूर दबा दे। तो चलिए उस न्यूज़ की ओर चलते हैं और आपको बताते हैं पूरा पूरा डिटेल्स में कि NIOS के द्वारा क्या है बड़ी अपडेट। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, यह जो जागरण से निकल के आ रहे हैं, यहाँ पर जो है साफ साफ जो है यहाँ पर लिखे हुए हैं you dice you dice code के बिना deled करने वाले शिक्षकों की परेशानियां जो है बढ़ेगी। तो आइए यहाँ पर देखते हैं कि बहुत सारे शिक्षक ऐसे हैं जो कि यूडाइस कोड को नहीं निकाले थे और वे सारे जो शिक्षक जो है अपने deled कोर्स को कंप्लीट कर रहे हैं। तो इसके लिए क्या न्यूज़ में कहते हैं, आइए पूरा का पूरा मामला एंड डिटेल्स में समझते हैं। वीडियो के साथ जरूर बने रहे। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, यह जो साहिबगंज के से निकल के आ रहे हैं, यहाँ पर लिखे हैं कि जिले में बिना डी यू डाइस कोड के deled प्रशिक्षण कोर्स करने वाले गैर सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की परेशानियां बढ़ने वाली है। जिले में कुल जिले में कुल सोलह सौ सेवेंटी नाइन शिक्षक deled प्रशिक्षण में शामिल हुए थे। इनमें से 324 शिक्षकों को चिन्हित कर NIOS के NIOS के रीजनल को कोऑर्डिनेटर कोऑर्डिनेटर ने जिला समन्वयन को इसकी जांच कराने का आदेश दिया गया है। यानी कि जैसे कि आप सभी को पता है कि जब एग्जामिनेशन हुए थे उसके बाद से जो है टोटल जो है इतने कैंडिडेट ने दिए थे एग्जामिनेशन, जिसमें से 324 ऐसे कैंडिडेट थे जो है कोऑर्डिनेटर को शंका हुआ और इन सारे कैंडिडेटों को जो है जांच के लिए आगे का प्रोसेस करने के लिए भेज दिए गए। इसके साथ यह भी लिखे कि जिले से जांच रिपोर्ट मिलने के बाद वैसे शिक्षकों पर कार्रवाई तय की जाएगी। दरअसल मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने पिछले साल फरमान जारी कर अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण अनिवार्य किया था। जैसे कि आप सभी को पता है कि मानव समझा मानव विकास मंत्रालय ने यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने जो है आप सभी के लिए जो deled कोर्स को करना अनिवार्य कर दिए गए थे, क्योंकि 31 मार्च 2019 तक जो है आप सभी को करना जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट। आगे लिखा है, शिक्षा का अधिकार कानून के तहत अप्रशिक्षित शिक्षकों जो सरकारी या निजी स्कूलों में कार्यरत है उन्हें इकतीस मार्च इकतीस मार्च 2019 तक deled कोर्स के अंतर्गत अंतर्गत प्रशिक्षित होना मस्ट इम्पॉर्टेंट है। इस, इस चीज़ को आपको भी बता रहे, हम लोग को भी बता। शिक्षक शिक्षिकाओं के लिए NIOS के माध्यम से 18 महीने के ऑनलाइन कोर्स के तहत प्रशिक्षित होना है। जो जो शिक्षक शिक्षिका इस अवधि में कोर्स नहीं कर सकेंगे वे शिक्षक सेवा में नहीं रह पाएंगे। इसके अलावा में जिले के विभिन्न सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों में अब कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों ने NIOS द्वारा संचालित deled प्रशिक्षण के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था। इसके लिए अप्रशिक्षित अप्रशिक्षित शिक्षकों को 50 परसेंट के अंक अंक के साथ इंटर उत्तीर्ण के साथ संबंधित स्कूल को यू डाइस कोड होना अनिवार्य रखा गया था। इस कोर्स के लिए जिले में कुल एक हज़ार सात सौ नाइन्टी टू शिक्षकों ने ऑनलाइन आवेदन किया था। प्रथम प्रथम जो प्रथम टाइम में जांच के बाद जो है क्या किए गए थे, सोलह सौ सेवेंटी नाइन आवेदन को सही पाते हुए उन्हें कोर्स में दाखिल दिया गया था। हालांकि इस कोर्स के लिए जिले के चार सेंटरों पर दो सेमेस्टर की परीक्षा भी ली गई है, लेकिन अब उन अभ्यर्थियों में से 324 को चिन्हित कर उनके स्कूलों के यू डाइस कोड का स्थलीय स्थलीय जांच करने का आदेश NIOS के रीजनल कोऑर्डिनेटर एक कोऑर्डिनेटर ए के शाह ने जिला को दिया है। तो यह जो थी एक बहुत ही एक बड़ी खबर थी कि यदि आप अपने यूडाइस कोड को अगर रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए थे और आपने गलती से deled कोर्स को अगर आप कर रहे हैं, यानी कि यह जो है एक बहुत ही बड़ी गलती है, तो आप अपने प्रिंसिपल से बात करें एक बार कि अपना जो है यूडाइस कोड को रजिस्ट्रेशन किए थे या नहीं किए थे। अगर आप गलती से छूट गए हैं तो जल्द से जल्द अपना यूडाइस कोड को जल्दी से रजिस्ट्रेशन करवा के लें और रजिस्ट्रेशन करवा के इस कोर्स को आगे भी कंप्लीट करें, क्योंकि और आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। मुश्किल से और छः महीना के भीतर यानी मार्च तक जो है आप सभी का कोर्स को पूरा का पूरा जो है कंप्लीट कर दिए जाएंगे। आप नीचे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या आपके स्कूल का यूडाइस कोड है या नहीं है। क्या आपका अगर है तो भी कमेंट करें, नहीं है तो भी कमेंट करें। आई होप आप सभी को यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होंगे, काफ़ी लाभदायक होंगे। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रख लें। फिर इसी टाइप से लेटेस्ट वीडियो, लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें। फिर मिलते हैं कोई एक नए वीडियो के।